दोस्तों मेरे से लंच में एक वेक्ति ने ना मेरे पास आकर मुझे अपनी डेटो पर दी थी और यह पूछा था कि मेरे डेटो पर्थ मैं आपके साथ भी शेयर करता हूं डेटो पर्थ वो चार जून 1959 थी और यह बंबे के लोकर के ही रहने वाले हैं तो इन्होंने मेरे से बोना था मेरे ग्रिट देखके मुझे बताओ मेरे क्या प्रेडिक्शन निकलती है तो दोस्तों आज उस वेक्ति के ग्रिट से उसकी जिंदगी को जानने की कोशिश करते हैं और हम यह भी देखेंगे इस ग्रिट से आप इन सबातों के आंसर दे सकते हो या नहीं दे सकते ह मैंने देखा था छे और साथ नंबर दोना नंबर मुझूद है तो साथ नंबर आपके संतान सुप को बताता है और जनरली ऐसे वेक्ति कि लड़का होने की समभावना ज्यादा रहती है और वैसे छे नंबर भी देखा तो यह भी कैसा तो इनकी लड़की का सुप इनके चा सेकेंड बात करता हूं सेकेंड बात आपको पूछता हूं कि क्या आपकी लड़की भी है अब इनके घ्रिड में देखो क्या जबर्दस ग्रिडेल का 456 का योग है 951 का भी हो गया तो यह 951 का योग हमें क्या बताता है इनकी विल-पावर बड़ी स्ट्रोंग है अब चार नमर है यह लोजिकल और प्रक्टिकल इंसान होगे क्यों कि है आपके ईनलिटिकल स्किल बहुत अच्छी है क्योंकि 4 नमबर है चार नमबर वहला बहुत पैसा कमाते है चालिस के बाद क्या आपकी जिंदगी में ऐसा हुआ बहुत बढ़ी राना तो देखो नुम्रोलोजी एक बहुत बड़ी विद्धिया है लोग कहीं बार कहते है एस्ट्रोजी ग्रेट है मैं बेनन को भी ग्रेट मानता हूं पर कई बातों का बहुत सध बहुत बढ़ती है और ऐसा हो अभी इनके साथ में 456 यह पांच नंबर इनके अंदर एक हुमर को भी बताता है यह लोजिकल तो होंगे होंगे थोड़े हसी मजाब में विश्वास करने वाले होंगे क्या बहुत सही कह रहा हूं तो दोस्तों मैं जो बोल रहा हूं ना यह मेरे खुद की जो भी अनलीसिस आज तक मैंने लोशोग्रेट से की है मैं ज्यादा नहीं बहुता असी परसंट मेरी बाते बिकुल सत्य निकली है तो दोस्तों यह देखो लोशोग्रेट से साथ और छे से आपको संतान सुका पता लग गया आपने किसी की फाइनेशल ग्रो तो रोज पैसे कमा होगे तो यह चार तीन वुड़ ब्लेन है वुड़ के नंबर है और यह आपको पैसे के बारे बताते हैं अगर यह नंबर मिसिंग हो तो कहीं न कहीं आपकी ग्रोथ रुख जाती है उसमें बादा आती है और साथ शे के साथ एक और फाइदा है यह मेरे से कोशिक बता पूछा था किया मेरी डिटो बर्ट की अनलिसिस कीजिए आप लोग बोल के जाते हो क्या वो सच्चा होता है यह नहीं होता तो मैंने आपको बताने की कोशिश की धन्यवाद दोस्तों